हेई गाईज वेलकम बैक टो सूइच चुलीज मैं हुरुदीर कैसे हैं आप लोग गाईज आज हम लोग एक बहुत ही जादा फेमस गाना सुनने वाले हैं जो की आते ही मतलब धमाल मचा रहा है ठीक है अक्षे सर का सौंग है फ्रॉम देसी मेलोडीज ओके तो क्या लोगे त सौंग मतलब सच बताओ तो फैल रहा है ठीक है तो चलो सौंग को इन्जाइ करते हैं कि अ कि अ कि अ कि अ चल्दी चलो चल्दी चलने लेट होगा है में अ अ कि सर अ स्थेज वाइन इने इस ओके तो मारी हो मैं जाए कि अ लगत रूम में रही है अरे दौलत या शोहरत दूआ लोगे तुम या कोई महल न या लोगे तुम यार मेरे तू बता दे मुझे यार मेरे तू बता दे मुझे या लिखने की मेरी कलानों के तुम यार मेरे तू बता में मुझे यार मेरे तू बता में मुझे वो मेरी जिंदगी से जाने का अरे कुछ तो बोल मुझे खोल प्यार भी ढूंड के दे देंगे और क्या कर दे तुझको हम नया यार भी ढूंड के दे देंगे और क्या कर दे तुझको हम नया यार भी ढूंड के मुझे को यो जल्दी भूला लोगे तुम जब गैरों से नजरे में ना लोगे तुम यार मेरे तू बता में मुझे हुञ यहार। है यह कॉं तो ज्रीज भास्कार अच्याव झाल लवार्ज है प्यार adjacent भर का इन साँ तू दुश्मन है अब मेरा यारवार कोई नहीं ओ सनकी है पागल है पागल बनाता है जैसे मैंने छोड़ा मुझे आखेयों दिखाता है ओ पतानी क्या चाहता है मान थोड़ी दे देंगे जान है तो क्या हुआ जान थोड़ी दे देंगे ओ मेरा भी जमीर है ऐसा थोड़ी होता है जिन्दगी में हर चीज पैसा थोड़ी होता है ओ इश्क भी कोई चीज है खुदा है दवा है ओ जानी तुझे मेरी ये बद्वा है के चाहोंगे जिसको गवा लोगे तुम जो कर से हो शायरी भुला लोगे तुम यार मेरे तू बताबे मुझे हो मेरी जिन्दगी से जाने का क्या लोगे तुम मेरी जिन्दगी से जाने का क्या लोगे तुम हो मेरी जिन्दगी से जाने का क्या लोगे तुम जाओ आपकी फरारी खड़ी है जाओ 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 वाह बहुत सही यार एक तो भी पराग की आवाज जिस गाने में दर्द ना हो ना उस गाने में भी दर्द पैदा कर दे भाई साम पहली बात तो यार उनके जितने भी गाने है ठीक है चाहे कुछ का उन्होंने रीमेक बनाया हो चाहे उनके खुद के कुछ औरेजनल हो ठीक कोई साभी हो लेकिन वो हर गाने में जान डाल देते हैं सच्ची बता रहे हूं मुझे पता रही कि उनकी आवाज बहुत जादा पस कुछ लाइस सिंगर हैं जिने आप सरहते हो पसंद करते हो है न मतलब एक तरफ आपको ओक लस्ग जो सिंगर है वो पसंद होते है और फैसे सिंगर सिंगर काफी स्ट्रॉन होती है उन्हों मेरी इंट यो पसंद हैनाус मुझे बग्ड़े कुछ ऐसे जो है वहां पसंद है औ अपना ठीक है जिसको जो पसंद आजाए गाने ऐसी छीज़ें इमोशन जिन से कनेक्ट हो सकते हैं गाने हमेशा feeling को दर्शाते हैं और ऐसी feeling जो लोगों के साथ connect हो सके ठीक है चाहे वह entertainment हो चाहे रोमैंस हो चाहे वह ठीक है चाहे वह comic feeling हो है न कोई सी भी फेलिंग हो sad emotion हो just like this song तो इस song में यार ऐसा है कि भाई भाई दोका दिखाया क्या है है ना पैसे के पीछे दुनिया पागल है अपकोर्स है ना और उस चीज का सबसे बड़ा जो सबूत बॉलिवुड ने ढूंडा है है ना वो हमेशा से यही दिखाता है कि हाँ यार लड़कियों को जाद अतर यही चाहिए होता है कि जहां उन्हें पैसा दिखा वो उधर बिंपेंदी के लोटे के तरह डोल गई मतलब वाईया जो इनसान तुम्हें प्यार कर रहा है ठीक है जो इंसान तुम्हारे लिए टूंट कर रहा है और तुम्हें फरारी पसंद है जाओ अपनी प्रारी पर है रोरी थी पहली बात तो यार देखो एक तो यह बॉलिवूड का फॉर्मूला थोड़के बाद क्यों दिखाना रहता है यह तो किसी में भी हो सकता है किसी में भी हो सकता है तो हाब हर लड़कियों को ही दो के बाज क्यों दिखाया जाता है चाहे वो पंजाबी गाने हो आप देखो है ना चाहे वो हर्यानवी गाने हो चाहे वो बॉलिवूड के अल्बम सॉंग बस यह चीज एक है बट यहां पर यार मैं यह कहना चाहूंगी कि एक फीलिंग को दर्शाना था वो दर्शा दिया और लब देट सॉंग गार मुझे काफी अच्छा लगा तो आप लोग को रियक्शन पसंद आया होगा अगर अच्छा लगा हो दें प्लीज लाइक को शियर जरूर करना मैं विलोगी नेक्स पीटियो में हैंड़ाया झाल पाल